नमस्कार, मैं हूं करिश्मा और बंसल न्यूज की खास पेशकश में आपका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि आयुष्मान में हम हर बार स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं पर खास जानकारी देते हैं, तो इसी कड़ी में आज हमारे साथ हैं डॉक्टर गणेश धानुका, जो कि बंसल हॉस्पिटल में नेफ्रोलॉजिस्ट हैं। डॉक्टर धानुका, आपका बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
तो आज हम बात करने वाले हैं किडनी की बीमारी से जुड़ी भ्रांतियों के बारे में कि आखिर इससे कैसे बचें। अगर आपके भी इससे जुड़े हुए सवाल हैं तो कार्यक्रम के दौरान हमसे आप जुड़ सकते हैं। नंबर्स लगातार टेलीविजन स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, आप सवाल कर सकते हैं, डॉक्टर गणेश धानुका से सलाह ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की चर्चा का विषय। डॉक्टर गणेश, सबसे पहले तो ये बताएं, क्या किडनी के सभी रोग गंभीर होते हैं?
देखिए करिश्मा जी, क्या होता है, आ, यह कॉमन पब्लिक में काफ़ी ज़्यादा भ्रांतियाँ फैली हुई है कि किडनी की सभी जो बीमारियाँ होती है गंभीर होती है। आ, किडनी की सभी बीमारियाँ गंभीर नहीं होती है, मैं सभी को ये कहना चाहूँगा। किडनी ख़राब होने के प्रमुख कारण होते हैं जैसे कि डायबिटीज़ हो गया, ब्लड प्रेशर है, किसी को कोई इम्यूनोलॉजिकल डिसऑर्डर है जैसे कि हम सिस्टमिक ल्यूपस एरिथेमेटोसिस है, या फिर किसी को कोई अनुवांशिक बीमारियाँ होती है, यही सब कारण होते हैं किडनी ख़राब होने के। अगर हम इन बीमारियों का आ, सही समय रहते हुए अगर निदान कर लेते हैं या उसका उपचार करते हैं, डायबिटीज़ के मरीज़ों का डायबिटीज़ कंट्रोल कर ले, बीपी कंट्रोल कर ले, या फिर जो इम्यूनोलॉजिकल डिसऑर्डर्स है उनकी हम दवाइयाँ अगर स्टार्ट कर देते हैं, या किसी पेशेंट को नेफ्रोटिक सिंड्रोम है जिसकी वजह से शरीर में सूजन आई है, किडनी ख़राब हो रही है, तो अगर हम उसका इलाज सही समय पे करते हैं तो हम इन बीमारियों को रोक सकते हैं और इन बीमारियों को गंभीर बनने से रोक सकते हैं। आ, तो मैं सबको कहना चाहूँगा किडनी की सभी बीमारियाँ गंभीर नहीं होती है। सही समय पे अगर निदान और उसका उपचार हो तो यह एक सामान्य बीमारी की तरह दूर भी हो सकती है।
जी डॉक्टर गणेश, ये बताएं, क्या किडनी फेलियर में एक ही किडनी खराब होती है कि ये दोनों किडनी को अफेक्ट कर सकता है?
देखिए क्या होता है, किडनी की बीमारियाँ जिसे हम क्रोनिक किडनी डिसीज़ कहते हैं, आ, इस बीमारी में तो दोनों ही किडनी ख़राब होती है। आ, ये समाज में बहुत ज़्यादा भ्रांति फैली हुई कि आ, मुझे किडनी की प्रॉब्लम है, मेरा क्रिएटिनिन बढ़ा हुआ है, क्या मेरी एक किडनी ख़राब है और दूसरी ठीक है, ऐसा नहीं होता है। आ, अगर आपकी किडनी ख़राब है, आपको डॉक्टर ने बताया है कि आपको सीकेडी है, तो आपकी दोनों किडनियाँ ख़राब होती है। क्योंकि क्या होता है, मान लीजिए आपकी अगर एक किडनी ख़राब है और दूसरी अच्छे से काम कर रही है, तो आपको किडनी ख़राब होने के कोई भी लक्षण नज़र नहीं आएंगे। आपका जो खून के अंदर सीरम क्रिएटिनिन और यूरिया का जांच है यह भी नॉर्मल आएगा।
हम्म।
क्योंकि हमें दो किडनी भगवान ने दी है, तो उसमें से एक किडनी भी पूरी उम्र भर के लिए कार्य करने के लिए सक्षम है, दूसरे किडनी की आपको ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। आ, तो कुछ बीमारियां होती है जिसमें एक ही किडनी ख़राब होती है, दूसरी ठीक रहती है, जैसे कि किडनी स्टोन, किडनी में पथरी हो जाना।
हम्म।
तो बहुत बार मरीज़ों को किडनी में पथरी होती है, वो किडनी धीरे धीरे काम करना छोड़ देती है, मगर उनको कभी क्रिएटिनिन नहीं बढ़ता है, यूरिया नहीं बढ़ता है, आ, उनकी लाइफ नॉर्मल उसमें निकल सकती है।
जी चलिए डॉक्टर गणेश, अब ये बताएँ कि क्या किडनी के किसी भी रोग में शरीर में सूजन आना किडनी फेल का ये संकेत रहता है?
देखिए क्या होता है, आ, शरीर में सूजन आना यह किडनी की बीमारियों, बहुत सारी बीमारियों में होता है। तो मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि ये किडनी ख़राब होने के ही संकेत होते हैं, क्योंकि आ, कुछ बीमारियाँ होती है किडनी की जिसे हम नेफ्रोटिक सिंड्रोम कहते हैं। नेफ्रोटिक सिंड्रोम का मतलब होता है कि शरीर में सूजन आना।
हम्म।
यह क्यों आती है, इसमें किडनी में से हमारे प्रोटीन लीक होना चालू हो जाता है और मगर इसमें किडनी कार्य करने की जो क्षमता होती है वो नॉर्मल होती है, उसमें कोई दिक्कत नहीं होती है।
हम्म। हम्म।
तो इसका इलाज करने से प्रोटीन लीक बंद हो जाता है और जो पेशेंट है वो नॉर्मली अपना रूटीन जीवन जीते हैं, उनकी किडनी भी ठीक हो जाती है। हाँ, मगर कुछ किडनी बीमारियाँ होती है जिसे हम क्रोनिक किडनी डिसीज़ कहते हैं। तो क्रोनिक किडनी डिसीज़ वाले मरीज़ों में आ, किसी मरीज़ में सूजन आती है, किसी मरीज़ में सूजन नहीं आती है।
हम्म।
हाँ, अगर आपको क्रोनिक किडनी डिसीज़ है और आपके शरीर में सूजन आ रही है तो ज़रूर ये आपकी किडनी और फेल होने के संकेत हो सकते हैं। यानी इसका मतलब है कि आपकी किडनी जो शरीर से पानी निकालना चाहिए, आपकी किडनी ने जो एक्स्ट्रा है या फिर आपका जो पेशाब है वो कम मात्रा में बन रहा है, तो इसका मतलब है कि आपकी किडनी जो है, किडनी की कार्यक्षमता अभी कम हुई है, तो आपको सूजन आ रही है। तो आपको इस आ, संकेत को लेकर आपके नेफ्रोलॉजिस्ट से मिलना चाहिए, इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आपने उनसे पूछना चाहिए।
हम्म। जी डॉक्टर गणेश, अब ये बताएँ क्या किडनी की बीमारी वाले सभी रोगियों को बड़ी मात्रा में पानी पीना चाहिए? और वैसे भी अगर हम देखें, चाहे उन व्यक्तियों की किडनी की बीमारी अगर नहीं हो तो भी सभी को कितना पानी दिन में पीना चाहिए?
हाँ, देखिए मैंने लास्ट इंटरव्यू में भी यही बताया था कि हमने लास्ट इंटरव्यू किया था कि आप आपके गुर्दे का ख्याल कैसे रखें, गुर्दे को स्वस्थ कैसे रखें। तो मैंने उसमें बताया था कि आ, किसी व्यक्ति जो एक नॉर्मल इंसान है, आ, जिसको अभी किडनी की प्रॉब्लम नहीं है, तो इन लोगों ने खासकर अपने गुर्दे के आ, बीमारी से बचने के लिए क्या ख्याल रखने चाहिए। तो मैंने बताया था कि आप एक हेल्दी जीवन जिए, आ, एक पौष्टिक आहार आपको बहुत ज़रूरी है, आप डेली एक्सरसाइज करिए, आपका वज़न कंट्रोल में रखिए, स्मोकिंग है या अल्कोहल जो लेते हैं वो ना लीजिए। और रही बात पानी की, तो पानी देखिए आप ढाई से तीन लीटर पानी का सेवन रूटीनली आप कर सकते हैं चौबीस घंटों में, ताकि इससे क्या होगा आपके शरीर का हाइड्रेशन ये प्रॉपर बना रहेगा और पेशाब भी सही मात्रा में आएगा।
हम्म।
हाँ, लेकिन अगर आपको किडनी की प्रॉब्लम है और आपके नेफ्रोलॉजिस्ट ने आपको बताया है कि आपको पानी कितना पीना चाहिए, तो उस हिसाब से पानी पीजिए। जैसे कि क्रोनिक किडनी डिसीज़ वाले कुछ मरीज़ होते हैं जिनको पेशाब बहुत अच्छा आता है, शरीर में सूजन नहीं होती है, तो इन रोगियों ने पानी नॉर्मल मात्रा में पीना चाहिए। जितना पेशाब आता है, मान लीजिए आपको एक सवा लीटर पेशाब आता है 24 घंटे में, तो आप डेढ़ से दो लीटर तक पानी पी सकते हैं।
हम्म।
आ, मगर आपको पेशाब नहीं आता है, आप एंड स्टेज में है किडनी ख़राब होने के और शरीर में सूजन है, आपको साथ में हार्ट की प्रॉब्लम भी है, तो ऐसे मरीज़ों ने मेरे हिसाब से 800 से 600 एमएल से कम पानी पीना चाहिए 24 घंटे में।
हम्म।
और ये मैं सिर्फ पानी नहीं कह रहा हूँ, ये हम आ, कुल मिला के जो तरल पदार्थ होते हैं 24 घंटे में आ, जिनका सेवन करना चाहिए, ये वह सब मिला के कह रहा है कि 600 से 800 एमएल से ज़्यादा तरल पदार्थ आप ना लें पानी के साथ। आ, कुछ बीमारियाँ किडनी की ऐसी होती है, मान लीजिए जैसे पथरी की बीमारी है या फिर यूरिन के मार्ग का संक्रमण है, आ, इन मरीज़ों को हम ज़्यादा पानी पीने की सलाह देते हैं ताकि इनकी जो पथरी है, ये छोटी मोटी पथरी होती है तो वो पेशाब के द्वारा ऐसे ही निकल जाए और पेशाब के रास्ते का संक्रमण है इसका मरीज़ को दोबारा रिस्क ना हो।
हम्म। जी। डॉक्टर गणेश, एक और सवाल मिला कि क्या मैं स्वस्थ हूँ इसलिए मुझे किडनी की बीमारी नहीं है, ये एक भ्रांति समझे हम या इससे हम कहीं ना कहीं एक सच्चाई समझें?
देखिए करिश्मा जी, क्या है, आ, आप स्वस्थ है तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको किडनी की बीमारी नहीं है।
हम्म।
आ, क्या होता है, अमूमन जो किडनी के बीमारी के लक्षण हैं, यह आपकी किडनी की कार्यक्षमता 50% से जब कम हो जाती है तब समझ में आते हैं, तब तक आपके शरीर में कोई भी लक्षण नहीं नज़र आते हैं। मान लीजिए एक मरीज़ है जिनका क्रिएटिनिन 2 है, आ, मगर उनको क्या होगा, जब वो जांच कराएंगे तभी उनको पता पड़ पाएगा कि क्रिएटिनिन 2 है। क्यों? क्योंकि उनको कोई भी लक्षण नहीं लिखेंगे कि इससे किडनी की बीमारी है, इनको ऐसे पता चलेगा।
हम्म।
तो मेरी सभी से ये राय है कि आ, जैसे कि मैंने पिछले इंटरव्यू में कहा था, आप बिल्कुल स्वस्थ है, फिर भी जैसे मैंने बताया कि क्या खाना चाहिए, क्या पीना चाहिए, और दूसरा है कि आप हर छः महीने में एक बार आपके यूरिन की पेशाब की जांच और एक सीरम क्रिएटिनिन की जांच, यह हर छः महीने में आप हेल्थ चेकअप में कराइए।
हम्म।
और अगर उसमें समझ में आता है तो तुरंत उस बीमारी का, किडनी की बीमारी का हम निदान करके इलाज कर सकते हैं।
जी।
और अगर आपको फैमिली हिस्ट्री है कि आपको फैमिली में, आपके परिवार में किसी को डायबिटीज़ है, किसी को उच्च रक्तचाप की प्रॉब्लम है, या आपके फैमिली में किसी को किडनी की बीमारी है या अनुवांशिक बीमारियां है, इम्यूनोलॉजिकल प्रॉब्लम्स है, तो ऐसी बीमारी अगर आपके फैमिली में है तो आप ज़रूर तीन-तीन महीने में आपका क्रिएटिनिन करिए और कभी भी अगर आपको नज़र आता है कि ये बढ़ रहा है तो आप आपके डॉक्टर से ज़रूर मिल लीजिए।
जी। चलिए, एक कॉलर इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं, नरेंद्र रायपुर से। जी नरेंद्र जी, बहुत स्वागत है आपका। क्या आखिर आप जानना चाहते हैं?
हाँ मैडम, मुझे यूरिन बहुत होता है रात में।
जी। डॉक्टर गणेश, क्या आपको सवाल करना चाहेंगे?
आ, आपकी उम्र कितनी है?
Sixty two.
52 है और रात में आपको पेशाब बार बार आता है?
हाँ जी।
ठीक है, आपको डायबिटीज़ या ब्लड प्रेशर की शिकायत?
नहीं है।
अच्छा, तो देखिए रात में पेशाब अमूमन नॉर्मल इंसान जो है एक या दो बार उठता है, तो मेरी आपको सलाह रहेगी, एक तो आप सोते टाइम पे जब आप सोने वाले हैं उस समय पे आप पानी का सेवन ना करिए, सोने से एक या दो घंटे पहले ही पानी या जो भी तरल पदार्थ लेते हैं उनका सेवन करिए, पहली चीज़। दूसरी चीज़ है, आप कोई भी आपके निकटतम जो हॉस्पिटल है वहाँ पर नेफ्रोलॉजिस्ट अवेलेबल है, वहाँ आप जाइए या आप बंसल अस्पताल भी आ सकते हैं, हमारी यहाँ टीम है, हम आपकी जांचें करेंगे। जैसे कि आपको कुछ पेशाब की जांचें हैं, कुछ किडनी की जांच है, जैसे कि सीरम क्रिएटिनिन है, जीएफआर नापना है, आपका एक अल्ट्रासाउंड और एक शुगर की जांच, यह आप ज़रूर करवाएँ। तो इससे हम देख सकते हैं कि आपको क्या समस्या है, क्योंकि आपको हो सकता है शुगर हो या किडनी की समस्या हो या प्रोस्टेट का प्रॉब्लम हो, ये सभी कारणों से बार बार पेशाब आ सकता है।
जी चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया नरेंद्र हमारे साथ जुड़ने के लिए। उम्मीद करते हैं आपको आपके सवालों का जवाब मिल गया होगा। डॉक्टर गणेश, अब आगे बढ़ते हैं कि क्या खून में क्रिएटिनिन की मात्रा जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, अगर वो थोड़ी अधिक हो लेकिन तबीयत तबीयत जो है वो बिल्कुल ठीक रहे, तो क्या ये चिंता का विषय हो सकता है? उपचार की ज़रूरत क्या फिर इसमें नहीं है?
हाँ, देखिए करिश्मा, जैसे मैंने बताया आपको कि किडनी की जो है बीमारियाँ, इसके जब तक किडनी की कार्यक्षमता 50% से कम नहीं हो जाती तब तक कोई लक्षण नज़र नहीं आते हैं। तो मान लीजिए किडनी की कार्यक्षमता 50% है तो आपका सीरम क्रिएटिनिन जो है वो दो या ढाई रहेगा। तो आपको क्रिएटिनिन हल्का सा आपका बढ़ा हुआ है, आपको कोई सिम्टम्स नहीं है, तो कुछ मरीज़ क्या होता है इसमें कुछ मरीज़ बेखौफ होके इलाज करवाना छोड़ देते हैं, दवाइयाँ नहीं लेते हैं या फिर जो परहेज़ रखने होते हैं किडनी के मरीज़ों को वो नहीं लेते हैं। तो इन रोगियों में किडनी की बीमारी जो है वो बहुत तेज़ गति से आगे बढ़ती है। किडनी की कार्यक्षमता की जो गिरावट होती है उसकी प्रगति बहुत जल्दी होती है। तो आ, कुछ समय में इन मरीज़ों का क्रिएटिनिन पाँच या दस पहुंच जाता है, किसी को डायलिसिस की ज़रूरत पड़ती है या किसी को किडनी ट्रांसप्लांट की ज़रूरत पड़ जाती है। तो मैं सभी रोगियों से यही कहना चाहूँगा कि आपका मान लीजिए क्रिएटिनिन हल्का सा बढ़ा हुआ है आ, और आपको कोई सिम्टम्स भी नहीं है, फिर भी आप आपके नेफ्रोलॉजिस्ट से मिलिए और उस बीमारी का कारण जानना आपको ज़रूरी है कि आपकी किडनी में आपका क्रिएटिनिन क्यों बढ़ा है। उस बीमारी का कारण जानकर उसका निदान लगाना, उसका प्रॉपर उपचार करना, तो इससे क्या होगा, आपकी किडनी की जो कार्यक्षमता है वो बनी रहेगी, उसकी गिरावट की जो प्रगति है उसको हम धीरे करेंगे ताकि आपको डायलिसिस और किडनी ट्रांसप्लांट से बचाया जा सके।
हम्म। जी डॉक्टर गणेश, आप सीरम क्रिएटिनिन का जिक्र बार बार कर रहे हैं, तो उन दर्शकों को थोड़ा सरल भाषा में बताएं कि आखिर ये क्या होता है।
हम्म हम्म। देखिए, सीरम क्रिएटिनिन जो है एक पदार्थ होता है जो हमारी मांसपेशियों से बनता है। आ, अगर मैं सरल भाषा में कहूँ तो यह एक प्रकार का जहर होता है, या फिर इसे कहेंगे हम एक पदार्थ होता है जिसको हमारे शरीर की शरीर को ज़रूरत नहीं है। तो एक नॉर्मल इंसान में किडनी क्या करती है, किडनी जो ये जहर की मात्रा होती है जिसे हम यूरिया क्रिएटिनिन है या अधिक मात्रा में शरीर में पानी है या सॉल्ट है या पोटेशियम है, तो इन सबको फ़िल्टर करके एक नॉर्मल व्यक्ति में किडनी इसे बाहर फेंक देती है पेशाब के रास्ते से और हमारे शरीर में एक संतुलन बना रहता है, तो इसे क्रिएटिनिन कहते हैं। अब किडनी की ख़राब होने की, जिसे हम क्रोनिक किडनी डिसीज़ कहते हैं, इसकी पाँच स्टेजेस होती है। जो पहली दो स्टेजेस होती है या तीन स्टेजेस आप कह लीजिए, इनमें क्या होता है, जैसे कि मैंने बताया कि कोई लक्षण नहीं होते मरीज़ों को, तो क्रिएटिनिन ही एकमात्र जो ज़रिया है जिससे हम पता लगा पाते हैं कि इन मरीज़ों को किडनी ख़राब हो रही है, कि किसी का क्रिएटिनिन डेढ़ है, दो है। आ, इसकी जो नॉर्मल वैल्यू है वो मैं दर्शकों को बता दूंगा कि दशमलव आठ से लेकर एक दशमलव तीन तक हो सकती है आपके खून में नॉर्मल क्रिएटिनिन की वैल्यू। मगर आपका क्रिएटिनिन मान लीजिए डेढ़ है या दो है, आ, तो आपको कोई लक्षण नज़र नहीं आएंगे, लेकिन आप रूटीन चेकअप कर रहे हैं तो आप उस समय पर समझ जाएंगे कि आपके किडनी में थोड़ी बहुत दिक्कत है, इसलिए आपका क्रिएटिनिन बढ़ रहा है, तो हम उस समय पे इसका निदान और उपचार प्रॉपरली कर सकते हैं।
जी।
किसी मरीज़ का क्रिएटिनिन मान लीजिए पाँच है, तो आप मान के चलिए उनकी जो किडनी की कार्यक्षमता है, गुर्दे की कार्यक्षमता, वो अस्सी प्रतिशत से गिर चुकी है। तो इस स्टेज पे क्या होता है, स्टेज पे हम आ, कुछ ऐसे प्रिकॉशंस मरीज़ को या कुछ आहार में परहेज़ क्या रखने हैं, कुछ दवाइयाँ होती है वो देके इसकी कार्यक्षमता जो तेज़ गति से गिर रही है उसको हम रोक सकते हैं, ताकि हम डायलिसिस या जो गुर्दा प्रत्यारोपण है इसको कुछ दिनों के लिए टाल सकें। आ, किसी मरीज़ का क्रिएटिनिन मान लीजिए सात है, आठ है या दस है, तो इन मरीज़ों की जो है गुर्दे की कार्यक्षमता नब्बे से पचानवे प्रतिशत तक गिर चुकी होती है।
जी।
तो इन मरीज़ों में क्या होता है, वो स्टेज निकल गई होती है जहां हम कुछ दवाइयों से इसकी गति को कम करें। आ, इन मरीज़ों को निकट भविष्य में जैसे कि मैंने बताया डायलिसिस या गुर्दा प्रत्यारोपण करना ज़रूरी होता है।
हम्म। चलिए, तो किडनी रोग के बारे में आज हम बात कर रहे हैं। हमारे दर्शक हमारे टेलीविजन नंबर पे जो नंबर्स फ्लैश हो रहे हैं उस पर कॉल कर सकते हैं और डॉक्टर गणेश के साथ जुड़ सकते हैं। डॉक्टर गणेश, अब ये बताएं, क्या एक बार डायलिसिस कराने पर बार बार डायलिसिस कराने की आवश्यकता पड़ती है कि एक बार कराना सफिशिएंट है?
देखिए क्या होता है, किडनी की दो प्रकार की बीमारियां होती है। आ, एक बीमारी होती है जिसे हम एक्यूट किडनी इंजरी कहते हैं। तो यह बीमारी किसी कारणवश अभी-अभी आपकी टेम्परेरी किडनी ख़राब हुई है, तो इस बीमारी में क्या होता है कि आपका जब तक किडनी खुल नहीं जाता है, उस किसी बीमारी से ख़राब हुई उस बीमारी का हम इलाज नहीं करते तब तक हम डायलिसिस करते हैं। बाद में इस बीमारी में पंचानवे परसेंट चांस होते हैं कि आपका किडनी ठीक हो जाएगा, धीरे धीरे आपको डायलिसिस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपका सीरम क्रिएटिनिन भी नॉर्मल आ जाएगा और आप, आप नॉर्मल ज़िंदगी जी सकते हैं।
हम्म।
तो इन मरीज़ों में कुछ समय के लिए डायलिसिस की ज़रूरत होती है, बाद में डायलिसिस की ज़रूरत नहीं होती है। हाँ, मगर कुछ बीमारियां होती है जिसे हम क्रोनिक किडनी डिसीज़ कहते हैं, सीकेडी। तो सीकेडी में क्या होता है, जैसे कि मैंने बताया कि पांच स्टेजेस होती है, तो पहली स्टेज से लेके तो आ, चौथी स्टेज तक हमें डायलिसिस की ज़रूरत नहीं होती है, मगर पांचवी स्टेज है जिसे हम एंड स्टेज किडनी डिसीज़ कहते हैं, इसमें मरीज़ों को डायलिसिस की ज़रूरत पड़ती है।
हम्म।
और क्रोनिक किडनी फेलियर ये एक नाइलाज बीमारी है। आ, आगे जाकर आपको इस बीमारी में आ, एक तो डायलिसिस या एक तो गुर्दा प्रत्यारोपण, इनकी ज़रूरत पड़ती है नॉर्मल जीने के लिए, क्योंकि एंड स्टेज किडनी जो है काम करना पूरा बंद कर देती है। आपका पाँच से दस प्रतिशत किडनी काम कर रहा होता है, तो उस दौरान आपको एक नॉर्मल ज़िंदगी जीने के लिए एक आर्टिफिशियल किडनी की, जिसे हम डायलिसिस कहते हैं, इसकी ज़रूरत पड़ती है और वो ज़िंदगी भर आपको लगी रहती
जी। चलिए, एक कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं राजेश भिलाई से, उनको उनकी तरफ रुख करते हैं। जी राजेश जी, क्या जाना है आपको?
मैडम मेरा नाम राजेश कनौजिया है।
जी।
और मुझे ना पेट के ना लेफ्ट साइड में हल्का सा दर्द कर रहा है और मैंने सोनोग्राफी सब करा लिया है, उसमें कुछ नहीं निकला।
हम्म। जी।
और मुझे उल्टी टाइप भी लग रहा है, तो मैं वो डॉक्टर साहब सलाह से तो कुछ क्या कुछ टेस्ट करवाऊँ या कुछ प्रॉब्लम है वो करवाना चाह रहा था।
जी डॉक्टर गणेश बताएं।
देखिए राजेश जी, आपको लेफ्ट साइड में पेन हो रहा है और आपको उल्टी भी आ रही है और आपका अल्ट्रासाउंड भी नॉर्मल है, ठीक है। तो क्या होता है, कभी कभी गुर्दे में हमारे किडनी में पथरी होती है, छोटी मोटी पथरी जो फंसी रहती है और अल्ट्रासाउंड पे नज़र नहीं आती है। आप जिस तरीके की हमें कंप्लेंट बता रहे हैं, ये मुझे ऐसा लगता है कि आपको हो सकता है गुर्दे में छोटी पथरी आ, अभी पड़ी हो कहीं पे जो रुकावट पैदा कर रही हो, उस वजह से आपको दर्द और उल्टी आ रही है। तो आप जो है आ, आपके निकटतम जो भी अस्पताल है जहां आपको नेफ्रोलॉजिस्ट है या भोपाल में हमारे अस्पताल आ सकते हैं। आपका मुझे ऐसा लगता है सीटी स्कैन हमें करवाना पड़ सकता है। सीटी स्कैन में क्या है, सब चीज़ें क्लियर हो जाएगी। बहुत बार अल्ट्रासाउंड में जो है छोटी मोटी पथरी आती नहीं है।
हम्म।
आ, और हो सकता है कि आपका यह दर्द जो है किसी आंत की बीमारी से भी जुड़ा हो या फिर कोई मसल्स का प्रॉब्लम हो, मस्कुलर प्रॉब्लम। तो आप आसपास के अस्पताल में जाके नेफ्रोलॉजिस्ट को मिलिए और वहाँ आपका प्रॉपर इलाज कराइए।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए राजेश जी। डॉक्टर गणेश, अब ये बताएं कि क्या डायलिसिस इलाज द्वारा किडनी फेलियर को रोका जा सकता है?
आ, नहीं, देखिए क्या है, डायलिसिस ये किडनी फेलियर रोकने की प्रक्रिया नहीं है। आ, किडनी फेलियर जैसे कि मैंने बताया है कि आपको अगर शुरुआती दौर में पता चल जाता है तो किडनी फेलियर का कारण मान लीजिए डायबिटीज़ है या आपका ब्लड प्रेशर है या कुछ अनुवांशिक बीमारी है या फिर कोई इम्यूनोलॉजिकल डिसऑर्डर है, तो हर चीज़ की दवा अलग-अलग होती है और हमें उस बीमारी को कंट्रोल करना होता है। अगर हम उस बीमारी को कंट्रोल करते हैं तो आपका किडनी फेलियर का जो है आ, आ, कार्य, किडनी की कार्यक्षमता में जो गिरावट है वो कम हो जाती है। मगर जब आप एंड स्टेज किडनी डिसीज़ में पहुंच चुके हो तो आपको डायलिसिस की ज़रूरत है। तो डायलिसिस ये आ, एक अल्टरनेटिव तरीका है किडनी का, जिसे हम आर्टिफिशियल किडनी कहते हैं कि आपकी किडनी काम नहीं कर रही है तो आपको नॉर्मल ज़िंदगी जीने के लिए डायलिसिस करवाना है ताकि आपकी किडनी का जो काम है वो डायलिसिस कर रहा है। तो इससे किडनी फेलियर जो है वो ठीक नहीं होता है। हाँ, आपकी ज़िंदगी नॉर्मल चल सकती है, आप हफ्ते में तीन डायलिसिस करवाते हैं तो आप नॉर्मल नौकरी कर सकते हैं, घर का काम कर सकते हैं, एक नॉर्मल इंसान की तरह जी सकते हैं। तो मैं दर्शकों को कहना चाहूँगा कि ये किडनी फेलियर की बीमारी को ठीक करने का ज़रिया नहीं है, यह एक आपको एक ठीक रखने का ज़रिया है।
गणेश, ये बताएं, क्या किडनी प्रत्यारोपण अगर, क्या एक बार गुर्दा प्रत्यारोपण हो जाए तो ज़िंदगी भर क्या दिक्कत नहीं होती है, क्या कुछ परेशानियां नहीं आएंगी?
हाँ, देखिए करिश्मा जी, क्या है, ये बहुत कॉमन सी भ्रांति है जनरल पब्लिक में कि किसी को एंड स्टेज किडनी डिसीज़ है और उन्होंने डायलिसिस करवाया है और उनके कई घर में डोनर है, वो किडनी ट्रांसप्लांट करवाने हमारे पास आते हैं। तो अक्सर मरीज़ यही पूछते हैं कि मैं अब ट्रांसप्लांट करवा लूँगा तो मुझे ज़िंदगी में कभी परेशानी नहीं होगी। तो मैं उनको कहना चाहूँगा नहीं, ऐसा नहीं है। आ, आपका जो गुर्दा प्रत्यारोपण होता है उसके साथ बहुत सारी आपको जिम्मेदारी आती है। आ, जैसे कि क्या होता है, ये गुर्दा प्रत्यारोपण आपको शरीर में किसी और का गुर्दा लगा होता है और एक गुर्दा आपके शरीर में जब भी काम करता है तब आप आ, कुछ इसकी दवाई होती है जिसे हम इम्यूनोसप्रेसिव मेडिसिन बोलते हैं। तो ये दवाई आपको आजीवन लेनी होती है जब तक कि वो गुर्दा आपके शरीर में है।
हम्म। जी।
तो मैं मरीज़ों दर्शकों को कहना चाहूँगा कि आपके शरीर में वो गुर्दा तभी काम करता है जब वो दवाई लेते हैं, दवाई के सहारे ही काम करेगा। तो एक बार किडनी ट्रांसप्लांट आपका हो गया तो इसका मतलब ऐसा नहीं कि आपकी छुट्टी होगी, आप बिल्कुल ठीक हो, आपको आजीवन दवाई खानी है। उन दवाई का डोज हम समय समय पर एडजस्ट करते हैं।
जी।
मान लीजिए आपने अगर दवाई गलती से भी बंद कर दी या आप दवाई का डोज मिस करते हो तो वो गुर्दा ख़राब हो जाएगा। उसके क्या है, आपके शरीर की जो रोग प्रतिकार शक्ति होती है वो ख़राब कर देती है। तो उस दवाइयों के सहारे ही गुर्दा जिंदा है।
हम्म।
दूसरा होता है इन दवाइयों का जो है कुछ साइड इफ़ेक्ट होता है, जैसे इन्फेक्शन का रिस्क है। कभी कभी क्या होता है, आपको किडनी रिजेक्ट कर देती है, आपकी बॉडी में जो है रोग प्रतिकार शक्ति बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, दवाई लेते हुए भी आपका क्रिएटिनिन बढ़ने लगेगा, इसे हम कहते हैं रिजेक्शन, एलोग्राफ्ट रिजेक्शन। तो इस कंडीशन में क्या होता है, आपको आपके नेफ्रोलॉजिस्ट से मिलना होता है, इसका बायोप्सी हम करते हैं और इसका इलाज भी प्रॉपर होता है।
जी।
तो ये नहीं कि आपका गुर्दा प्रत्यारोपण हो गया है तो आपकी ज़िंदगी बिल्कुल सरल हो गई है, पहले आपको कोई दवाई नहीं लेनी है। हाँ, और एक बात मैं और कहना चाहूँगा कि आ, ये जो गुर्दा आपके शरीर में लगता है इसकी एक डेफिनेटिव लाइफ होती है। ये आपकी ज़िंदगी भर तो नहीं चलता है। किसी किसी मरीज़ में मान लीजिए पाँच साल चलता है, किसी में पंद्रह। मैंने बहुत सारे ऐसे मरीज़ देखे हैं जिनके तीस तीस सालों से किडनी ट्रांसप्लांट किया है, वो किडनी काम कर रही है। और इन सब का एवरेज निकालते हैं तो आपको दस से पंद्रह साल की एक क्वालिटी ऑफ लाइफ मिलती है। दस से पंद्रह साल गुर्दा बहुत अच्छा काम करता है, उसके बाद में हो सकता है आपको दोबारा डायलिसिस या ट्रांसप्लांट की ज़रूरत पड़ सकती है।
हम्म हम्म। जी। चलिए, एक कॉलर हमारे साथ पीएल वर्मा जी जो कि खरगोन से जुड़ चुके हैं। सर आपका बहुत स्वागत है, क्या जानना चाहते हैं वर्मा जी आप? पीएल वर्मा जी, आप तक मेरी आवाज़ पहुंच पा रही है? चलिए, लगता है हमारा संपर्क टूट चुका है। अभिषेक एक कॉलर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जी, क्या जानना चाहते हैं आप?
मैडम मैं ये जानना चाह रहा था कि मुझे क्या है मैडम हर पंद्रह बीस मिनट में बाथरूम लगती है।
हम्म।
अब प्रॉब्लम क्या होती है मैडम शुगर टेस्ट कराया तो वो नॉर्मल है।
जी।
और मुझे ऐसी कोई बॉडी में और कोई प्रॉब्लम भी नहीं है, कोई मुझे समस्या भी नहीं है, तो ये रीज़न जानना था ऐसा क्यों होता है, क्या कारण हो सकता
जी। डॉक्टर गणेश बताएं।
आ, आपकी उम्र कितनी है अभी?
है? Thirty six.
36 है। देखिए आपकी उम्र तो कम है और अगर हर 15-20 मिनट में पेशाब आपको आ रहा है तो आ, हो सकता है कि आप पानी ज़्यादा पी रहे हो। तो आप एक तो देखिए पानी का सेवन ढाई से तीन लीटर करिए, क्योंकि बहुत बार साइकोलॉजिकली मरीज़ पानी ज़्यादा पीते हैं तो उनको पेशाब बार बार आता है। दूसरा है, हो सकता है आपके पेशाब के रास्ते में कहीं रुकावट हो और आपको पेशाब का इन्फेक्शन हो, क्योंकि आपने शुगर की जांच करवा ली वो नॉर्मल है। तो मुझे ऐसा लगता है अगर आप पानी दो से ढाई लीटर करिए और उसके बाद भी अगर आपको पेशाब बार बार आती है तो आप आपके किसी निकटतम जो नेफ्रोलॉजिस्ट है उनसे मिलिए और एक बार जांच करवाइए पूरी, ताकि इस समस्या का जो है निदान और उपचार प्रॉपर हो सके।
जी। डॉक्टर गणेश अब ये बताएं, क्या किडनी प्रत्यारोपण में स्त्री और पुरुष एक दूसरे को किडनी नहीं दे सकते हैं क्या?
आ, नहीं देखिए ये बहुत बड़ी भ्रांति है समाज में। आ, हमारी स्त्री हो या पुरुष हो, सबकी शरीर की रचना एक समान होती है। आ, तो शरीर आ, शरीर की रचना एक समान है, किडनी एक समान है, तो आप महिला पुरुष को या पुरुष महिला को किडनी दे सकते हैं।
हम्म।
और भारत के बारे में मैं बात करूँ तो हमारे भारतवर्ष में 80% जो किडनी डोनर है वो महिलाएं हैं, कि वो महिलाएं अपने हस्बैंड को दे रही है, बच्चों को दे रही है, अपने माँ बाप को दे रही है, सास ससुर को दे रही है। तो 80% जो है महिलाएं किडनी देती है हमारे भारतवर्ष में।
जी। चलिए डॉक्टर गणेश, संक्षिप्त में मैं चाहूंगी कि आप रिएक्शन, कुछ एक खास मैसेज हमारे दर्शकों को आप देना चाहें।
बिल्कुल, देखिए क्या है, आ, समाज में किडनी की बीमारी के बारे में बहुत तरह तरह की भ्रांतियां हैं। तो मैं दर्शकों को यही कहना चाहूँगा कि आप किसी बहकावे में ना आएँ और अगर आपको क्रिएटिनिन बढ़ा हुआ है आपका हल्का सा, या आपको ऐसा लगता है तो आप आपके नेफ्रोलॉजिस्ट से ज़रूर मिलिए, उस बीमारी का प्रॉपर निदान और उपचार ज़रूर कराइए, ताकि आपको भविष्य में किडनी ट्रांसप्लांट और डायलिसिस जैसी भयावह चीज़ों से हम बचा सकते हैं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर गणेश हमारे साथ जुड़ने के लिए, आपने बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हमारे दर्शकों के साथ शेयर की है।
धन्यवाद।
तो इसी के साथ हमारे इस खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे हम एक नई स्वास्थ्य संबंधी समस्या को लेकर, साथ ही आपको बताएंगे उसके उपाय। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।